Hello everyone, video start करने से पहले एक छोटी सी दरखास्त एंड रिक्वेस्ट की मैंने अभी लास्ट टाइम स्टार्ट से किए थे तो भाई सिर्फ पाँच परसेंट लोगों ने भाई सब्सक्राइब किया हुआ था। थोड़ा सा भाई डिसअपॉइंटमेंट हुआ, थोड़ा सा मतलब निराशा हुई कि यार एक्सपेक्ट मैं कर रहा था एटलीस्ट थर्टी या फोर्टी या फिफ्टी परसेंट तक, फोर्टी परसेंट तक, बट ये तो पाँच परसेंट निकला। खैर कोई बात नहीं, बट एक बात ये है कि भाई आप लोगों का मतलब जो एक आप सब्सक्राइब करते हो ना भाई, तो एक बहुत मोटिवेशन मिलती है। मीन जब बढ़ते हैं ना सब्सक्राइबर, एक फैमिली बढ़ती है, कम्युनिटी बढ़ती है, तो रियली में एक पुश मिलता है भाई काम करने का और एक डेडिकेशन और ज़्यादा मिलती है और अच्छा लगता है यार कि भाई इतने लोग जुड़ रहे हैं आपस में। तो भाई अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तभी सब्सक्राइब करना, otherwise thanks for visiting the channel again. बाकी अब स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ। सत्तर हज़ार रुपये के अंदर आपके माइंड में डाउट होगा कि Acer Nitro में बहुत से वेरिएंट्स आते हैं, which is the best one. मैं आपको एक बताऊंगा कि भाई आपको ये वाला परचेज करो जो मेरे हिसाब से मुझे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगा, मतलब वैल्यू फॉर मनी वो भी लगा, बट ये बोलेंगे ना कि काइंड ऑफ अ स्लाइट इसमें ऊम फैक्टर थोड़ा सा ज़्यादा है, थोड़ा सा बेटर है, तो मैं आपको वही बताऊंगा सिंगल वन वर्ड आंसर में। अब यहाँ पे देखो लैपटॉप जो है वो शुरू होता है साठ हज़ार रुपये से, ठीक है। जो पहला वेरिएंट आएगा वो आएगा आपका i five nine generation ninety three hundred H. यहाँ पे इंटेल के जितने भी प्रोसेसर हैं, जितने भी सी पी यू हैं, वो एच रेटिंग में मिलेंगे। ऑब्वियस सी बात है, गेमिंग लैपटॉप है और H series means high performance graphics, तो यहाँ पे आपको चाहिए एक strong and a powerful CPU, वो आपको मिल रहा है। अब आप ऊपर जाओगे सिक्सटी फोर थाउजेंड पे, तो यहाँ पे आपको मिलता है क्या, i five ten generation one zero three double zero H. बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है नो डाउट, बट भाई यहाँ पे अब अब वही बात होती है कि थोड़ा थोड़ा रेट बढ़ता जाएगा और चीज़ें मिलती रहेंगी, बट डोंट वरी, बजट वही रहेगा। तो यहाँ पे आप थोड़े पैसे और डालोगे तो, बट उससे पहले यहाँ पे देखो आई फाइव में दो वेरिएंट्स मिलते हैं, आठ जी बी रैम और यहाँ सोलह जी बी रैम। ये है सिक्सटी फोर थाउजेंड का, ये है सिक्सटी एट थाउजेंड का, ठीक है। बाकी कॉन्फ़िगरेशन सब कुछ सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। और भाई Nitro 5 में जो बाकी चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल जो डिज़ाइन है, जो बिल्ड है, जो बैटरी बैकअप है, ऑलमोस्ट चीज़ें और जो इसकी बाकी छोटी कॉन्फ़िगरेशन होती है, जो फीचर्स होते हैं, वो लगभग सेम रहेंगे। तो जो बेस्ट वाला है मैं आपको उसी का बताऊंगा कि भाई ये, क्योंकि बाकी में चीज़ें कॉन्स्टेंट होंगी, जहाँ पे डिफरेंस होगा आपको बता दूंगा, डोंट वरी फॉर दैट. तो यहाँ पे भाई फिर ऊपर जाएंगे तो सत्तर हज़ार के प्राइस पे एक और आता है Acer Nitro 5 i five eleven generation one one three double zero H के साथ। और इसमें जो जी पी यू मिलता है वो आपको मिलता है Gtx 1650। भाई बहुत ही अच्छा जी पी यू है, मीन्स आपकी अच्छी खासी डिसेंट गेमिंग ये कर देगा। और यहाँ पे सिक्सटी एट थाउजेंड के आसपास एक और आता है, that is Acer Nitro 5 with Ryzen 5 4600H। यही लैपटॉप है जो आपको परचेज करना है। एंड वाई इज दैट, देखो छोटी सी बात है कि आप आई फाइव जो इलेवन जनरेशन है उसको आप निकाल दो, it is a decent one, but यहाँ पे हम लेंगे थोड़ा better C P U. All दो i5 ten generation में दोनों वेरिएंट्स में आपको आठ जी बी रैम और सोलह जी बी रैम में आपको यहाँ पे सिक्सटीन फिफ्टी टी आई मिलता है, बाकी हमको सिक्सटीन फिफ्टी मिलता है। बट भाई यहाँ पे ट्रिक ये है कि देखो सिर्फ सेवन परसेंट आपको एक एक्स्ट्रा पंप मिलता है अपनी गेमिंग में। डिफरेंस कितना होगा, दो या तीन एफ पी एस का, बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट मार्जिन नहीं है, ठीक है। बट यहाँ पे जो सी पी यू है ना भाई फोर्टी सिक्स हंड्रेड एच और i5 11 generation, भाई देखो दोनों ही एच रेटिंग के हैं, दोनों बहुत कमाल के हैं। अगर आपका भरोसा इंटेल पे है कि आपका मतलब आपके माइंड में इंटेल है, कई लोगों को होता है कि यार हमें इंटेल ही लेना है, तो भाई आग बंद करके ले लो। और आपको यहाँ पे एक एडवांटेज और मिलेगा, that is a refresh rate 144 hertz का, जो कि आपका 4600H में आपको नहीं मिलता है। कंपैरिजन स्टार्ट करता हूँ, आपकी सारी क्वेरीज दूर हो जाएंगी। पहली बात मैंने यहाँ पे कर दी है जीपीयू की, जो जीपीयू 4600H में और जो आपको वहाँ मिलता है किसमें, i5 11 जनरेशन में, वो सेम है, that is 1650, ठीक है। और जो बेस क्लॉक स्पीड जो होती है हमारी वो Ryzen 5 की जो है वो 3 गीगाहर्ट्ज़ से लेके 4 तक है मैक्सिमम वाली। और जो अपनी i5 11 जनरेशन है यहाँ पे आपको मिलती है 3.1 से लेके 4.4, जो कि एक अच्छी बात है कि यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ओम फैक्टर है। बट मैं आपको यहाँ पे सीधा बोल रहा हूँ कि अगर आपको मल्टीटास्किंग करनी है, और किसको नहीं करनी है, कि-, किसको नहीं करनी होती, आज के टाइम पे कोई भी सिंगल टास्किंग नहीं करता है। हम एक बार में बहुत सारे सॉफ्टवेयर चलाते हैं, मीन्स कि सॉफ्टवेयर एक ही चला लिया, यहाँ पे हमने टैब्स खोल रखे, यहाँ पे हमने कुछ और खोला हुआ है, तो ये हो गई मल्टीटास्किंग। तो ये साइमल्टेनियसली जब हमें तीन चार काम करने होते हैं तो भाई उसे बोलते हैं multi core performance and multitasking. तो वहां पे भाई आगे निकल जाता है 4600H नो डाउट। और ऐसा नहीं है भाई कि इंटेल नहीं कर पाएगा, इंटेल बिल्कुल कर पाएगा, it is all about that कि कौन सा बेटर कर पाएगा, तो that is a 4600H। बात करते हैं यहाँ पे डिस्प्ले की, तो छोटी सी बात यह है कि भाई देखो दोनों में i5 11 जनरेशन और Ryzen 4600H में आपको सेम डिस्प्ले मिलता है। IPS panel that is a 15.6 inches का फुल एच डी पैनल है, that is and साथ में मतलब इट इज पूरा उसको बोलते हैं अ बैकलाइट टीएफटी डिस्प्ले। और यहाँ पे आपको जो ओवरऑल रिस्पॉन्स मिलता है वो थ्री एम एस का मिलता है, मीन्स थोड़ी स्मूथनेस एंड थोड़ा सा रिस्पॉन्स टाइम और अच्छा होगा। और यहाँ पे screen to body ratio that is 80%, that is quite good. Bezels बहुत कम है स्क्रीन पे, बट दोनों में सेम है, ये चीज़ें दोनों में सेम है। और यहाँ पे 72% एंटी एसिड रेट, बट यहाँ पे भाई एक फ़र्क ये है कि i5 11 जनरेशन में 70,000 के प्राइस पे आपको 144 हर्ट्ज मिलता है, जो कि एक गेमिंग लैपटॉप में होना चाहिए मेरे हिसाब से। बट यहाँ पे अब ये आपके ऊपर है कि आपको 144 हर्ट्ज चाहिए या फिर आपको थोड़ा बेटर सीपीयू परफॉर्मेंस चाहिए ओवरऑल। तो मैं यहाँ पे क्या चूज करूंगा, that will be a, a better CPU, that is 4600H slightly, बहुत नहीं बट हाँ थोड़ा सा। अब यहाँ पे बस डिफरेंस ये है कि यहाँ पे आपको 144 हर्ट्ज मिलता है i5 11 जनरेशन में एंड आपको Ryzen में नॉर्मल 60 हर्ट्ज का भी मिलता है कन्वेंशनल। बट अब ये डिसीजन आपका है कि आपको 144 हर्ट्ज चाहिए या फिर आपको स्लाइटली बेटर सीपीयू चाहिए। जो मेरी रेटिंग जाएगी वो जाएगी slightly better CPU performance, that is of 4600H, 144 hertz no doubt एक स्मूथनेस आती है, बट वहाँ पे आपको वो कंटेंट भी चाहिए होगा जो इतने पे चले। बट अच्छी बात है, अगर मिल रहा है तो बहुत कमाल की बात है, बट यहाँ पे आपको एक ही चूज़ करना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से मेरी जो रेटिंग जाएगी भाई वो जाएगी स्लाइटली बेटर सीपीयू परफॉर्मेंस पे। और दोनों लैपटॉप्स में ही आपको 300 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। अब भाई यहाँ बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी की, तो नो डाउट बिल्ड क्वालिटी देखो है तो पूरी प्लास्टिक मेड, बट आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। Build quality is quite decent for the price, कोई कंप्लेंट्स वाली बात नहीं है। अ डिसेंट बिल्ड है, प्लास्टिक बिल्ड है, इट इज़ फाइन। और बात करें यहाँ बैटरी बैकअप का, तो भाई सिंपल सी बात है, लगभग ऑलमोस्ट कॉन्फ़िगरेशन बिल्कुल सेम है डब्ल्यू एच आर और अडेप्टर का जो वॉटेज होती है सब सेम है। 135 वॉट्स का अडेप्टर है दोनों में ही, और दोनों में ही आपको 57.5 डब्ल्यू एच बैटरी मिलती है। और हाँ वेट की बात करता हूँ, वेट भी दोनों लैपटॉप का सेम है 2.2 केजीज, बट डिफरेंस बस ये है कि आपको जो ये वाला मॉडल है i5 11 जनरेशन, यहाँ पे आपको जो बैटरी बैकअप मिलता है as claimed by the company that is 8.5 hours, तो मीन्स आपको मान के चलो कि छः घंटे के आसपास मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको जो nitro 5 जो राइजन में आता है, यहाँ पे आपको टेन आवर्स मिलता है, तो यहाँ पे आपको बैटरी बैकअप एक से डेढ़ घंटा एक्स्ट्रा मिलेगा। That is a good thing. तो बैटरी में हल्का सा एडवांटेज यहाँ इसको मिल जाता है। दोनों में ही आपको दो पंखे I mean two cooling fans मिलते हैं। और जो डिज़ाइन है भाई, मतलब जहाँ से एलिमिनेट होगी आपकी, जहाँ से पास होगी आपकी एग्जॉस्ट के थ्रू, मीन्स जो आपकी हॉट वेव्स होंगी, जो हॉट एयर होगी जो पास होगी, वो भी बिल्कुल सब कुछ सेम है भाई, बिल्कुल डिज़ाइन एग्जैक्टली सेम है। और डिज़ाइन इसका काफ़ी बेहतरीन है भाई। इसका क्वाड एग्जॉस्ट में मतलब जो डिज़ाइन है मुझे भाई काफ़ी अच्छा लगा। दो कूलिंग फैंस है, इट इज़ क्वाइट गुड. अब यहाँ बात करते हैं भाई पोर्ट्स की, तो यहाँ पे एक एडवांटेज अगेन यहाँ ये लेके जाता है i5 11 जनरेशन की, यहाँ पे आपको थंडरबोल्ट पोर्ट मिलता है भाई, जो कि डेफिनेटली यार एक फ्यूचर के हिसाब से काफ़ी अच्छी चीज़ है और आजकल काफ़ी लैपटॉप्स में ये आ रहा है, अभी धीरे धीरे बहुत कॉमन हो जाएगा, बट यहाँ पे बाकी दोनों में एब्सेंट है। कौन कौन से पोर्ट्स मिलते हैं मैं आपको वो बता देता हूँ। टाइप सी पोर्ट मिलेगा आपको एक 3.2, आपको यहाँ दो पोर्ट मिलते हैं टाइप ए के जो कि आपके सेकंड जनरेशन के हैं, और यहाँ पे आपको टाइप ए का एक पोर्ट और मिलता है जो कि फर्स्ट जनरेशन का होगा 3.2 अगेन। और यहाँ पे आपको नॉर्मल वही एक HDMI, एक किंग, किंगस्टन लॉक स्लॉट इसमें और मिलता है RJ45। ये सारे पोर्ट्स कॉमन है भाई, बट यहाँ पे अगेन बस एक थंडरबोल्ट पोर्ट एक्स्ट्रा है किसमें, i5 11। अब यहाँ पे बात करते हैं एक और चीज की, that is memory and storage. देखो जो i5 11 जनरेशन है, यहाँ पे आपको आठ जी बी रैम मिलती है, G D D R four RAM जो कि एक्सपेंडेबल है बत्तीस जी बी तक, बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पे आपको जो स्टोरेज मिलती है वो मिलती है पाँच सौ बारह G B S S D. और इसमें आप अच्छी बात और भी है कि आप इसमें एक्सपैंड कर सकते हो, यहाँ पे दो स्लॉट्स एक्स्ट्रा मिलते हैं और लेटेस्ट वर्जन है, don't worry, P C L E M dot two है। सारे लैपटॉप्स में जितने वेरिएंट्स मैंने आपको बताए हैं सब में कॉन्स्टेंट है भाई। और यहाँ पे जो Ryzen 5 है, यहाँ पे आपको सेम रैम मिलती है आठ जी बी, बट यहाँ पे आपको एक टी बी की मिलती है हार्ड डिस्क और दो सौ छप्पन जी बी मिलती है एस एस डी, और सेम एक्सपैंडेबल रैम बत्तीस जी बी तक, और आपको दो स्लॉट्स और मिलते हैं फॉर द SSDs, तो अच्छी बात है, पर थोड़ा सा डिफरेंट स्टोरेज का है। यहाँ पे आपको एक टीबी की हार्ड डिस्क मिलती है, मेरे हिसाब से ये बहुत अच्छा बैलेंस है एक स्टोरेज का एंड स्पीड का। और हार्ड डिस्क का जो आरपीएम है दैट इज अ बहत्तर सौ, एंड यहाँ पे भाई जो आपकी रैम फ्रीक्वेंसी होती है वो बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज पे है। कैश मेमोरी दोनों लैपटॉप्स में बिल्कुल सेम है इलेवन एम बी की, एंड साथ में i5 11 जनरेशन में एक एडवांटेज है कि यहाँ पे आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.1 मिलता है, जबकि आपको वहाँ 5.0 मिलता है, बट किसमें Ryzen में but trust me it hardly make any difference WiFi six दोनों में ही आता है और ये कुछ कुछ बेसिक कॉन्फ़िगरेशन थी। अब भाई बात कर लेते हैं यहाँ पे हम कुछ फीचर्स की, कि यहाँ पे आपको आर जी बी लाइटनिंग मिलती है किसमें, दोनों लैपटॉप्स में, जो कि रहेगी आपकी क्या, that is a four zone. Means अगर कीबोर्ड देखोगे ना आप तो आपको चार जोन में अलग अलग लाइटनिंग मिलेगी। मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव एंड काफ़ी अच्छा लगा ये। और सेवन ट्वेंटी पी आपको उसका वेब कैम मिलता है एंड उसमें आपको S H D R means की सुपर हाई डायनामिक रेंज मिलती है। मैं ये नहीं कह रहा कि कैमरा इसका बिल्कुल अल्टीमेट है या मतलब बिल्कुल नेक्स्ट लेवल चला जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। परफॉर्मेंस इस डिसेंट जितनी होती है लैपटॉप्स में, कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी वाली बात नहीं है। और यहाँ पे आपको ऑडियो में भाई दो स्पीकर्स मिलते हैं अगेन, बट यहाँ पे कोई हरमन कॉर्डन वगैरह कुछ भी नहीं है। बट यहाँ पे आपको डी टी एस एक्स मिलता है, मीन्स कि आपकी साउंड जो होगा, जो रिप्रोड्यूस होगी वो काफ़ी अच्छे वे से होगी। मीन्स कि एक होता है साउंड को कन्वर्ट करना किसमें, लाइक सेवन पॉइंट वन चैनल्स में, तो ये आपको साउंड में थोड़ा सा बूस्ट मिलेगा। ये नहीं बोल रहा कि साउंड भी बहुत अलग लेवल की हो जाएगी, बट साउंड इज डिसेंट।
तो I hope कि।
भाई मैंने आपकी लगभग सारी क्वेरी समेट दी होंगी कि आपको कौन सा लैपटॉप लेना है। तो यहाँ पे भाई मेरे हिसाब से आपको 4600H पे जाना चाहिए। 11 जनरेशन में आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.1 मिलता है एडवांटेज, और यहाँ पे आपको 144 हर्ट्ज का एक एक्स्ट्रा चीज़ मिलती है जो यहाँ पे है। अदरवाइज भाई दोनों दोनों लैपटॉप्स में हर चीज़ बराबर है एंड ब्लूटूथ वर्जन इतना मैटर नहीं करेगा। बट हाँ, बस 144 हर्ट्ज है, वो आपकी मर्जी कि आपको वो चाहिए या आपको स्लाइटली बेटर सीपीयू परफॉर्मेंस चाहिए, जो एक, एक कोर परफॉर्मेंस होती है। तो मेरे हिसाब से I will go with Ryzen 4600H, ये मेरी चॉइस है। बाकी आप अपनी चॉइस मुझे नीचे बताना कमेंट सेक्शन में। And again thanks for watching. And हाँ भाई, कोई भी डाउट लगे मुझे नीचे बताना कमेंट सेक्शन में। And again thanks for watching.